हेलो फ्रेंड्स आज वें आपको प्राइवेट आए ये 2009 की कोरियन मिस्ट्री थ्रिदर मुवी एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ जिस तरीके से शार्लोक होम्स में शार्लोक होम्स और डॉक्टर वाटसन इन दोनों के रिलेशन्शिप दिखाई गई है उसी तरह के से इस मुवी के क्यारेक्टर में भी इन्होंने डेवलप करनी कोशिश की है और अच्छे परसंटेज में ये सफल भी हो जाते है ये मुवी अलग-अलग टर्न से भरी हुई है तो चली इसे एक्स्प्रेंड करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि एक आत्मी जंगल से चल रहा है उसके साथ एक डेट बॉड़ी है इसे वो लेकर जा रहा होता है इसके बाद जिन हो जो हमारा में क्यारेक्टर है ये हम देखते है जिन हो एक प्राइवेट डिरेक्टी होता है एक वाइफ चीट कर रही थी तो जिन हो ने उस हजबन को वो जहाँ चीट कर रही थी वहाँ पर लाकर छोड़ा था जब चीटिंग करती होए वाइफ को उसने पकड़ लिया तो इसके फोटो जिन हो ने ली ली न्यूस्पेपर एडिटर इसे पैसे देता है और पुछता है कि तुम क्यों वहाँ जाना चाते हो कि वहाँ में बहुत सारे पैसे कमाना चाता हो यह जोग कर देता है कि वहाँ बहुत सारी वाइब्स चीट करती होंगी अब जिन हो सिटी में आता है इसे actual में directive work भी करना होता है इसलिए अपने pamphlet city में लगा देता है इसके बाद next scene में हमें दिखाया चाता है कि एक operation चल रहा है यहाँ पर एक बड़े doctor होते है जो Japanese होते है इनके हाथ के नीचे हमारा और एक main character जिसका नाम Jang होता है यह काम करता है इस operation में Jang थोड़ा भी डरा नहीं था और सही से उसने doctor को help की थी तो जब यह operation खतम हो जाता है तो doctor Jang से कहते है कि तुम्हें और भी practice करनी चाहिए जैंक generally animals पर practice करता है तो doctor से कहते है कि अब तुम्हें humans पर practice करनी चाहिए डॉक्टर ने अभी अभी operation किया है पर इसके बदले में उसे एक भेज दी गई है यह जो हमारी story का time period है यह 19th century का starting का period है इसी वज़े से यहां में दिखता है कि doctor को as a payment वो भेज दे दे थे है डॉक्टर इसमें frustrated होता है क्योंकि जापान में लोग ऐसा नहीं करते थे इसके बाद हमें crime scene देखता है जहां बहुत सारा blood पड़ा होता है यहां वर यंग नाम के police officer को बुलाया जाता है यंग यह crime scene देखता है तो बहुत सारा blood होता है जल्दी से उसके नीचे काम करने वालों को यह पोशने के लिए बोलता है यह कहता है कि यह master के sun का room था किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए master आकर यह देखता है और इसे बहुत सदमा लगता है master का बेटा ही गायब हो गया है तो बहुत इचीड गया आता है वो जल्दी से जल्दी यंग को ढूणने के लिए बोलता है यंग भी कहता है यह अगर आपका बेटा नहीं होता तो मुझे जॉब कभी भी नहीं लगती यह master कहते है कि अगर तुमने सही से मेरे बेटे को ढूण दिया तो तुमारा नाम हम हिस्ट्री में अमर कर देंगे अब नेकसिन में यंग सस्पेक्ट्स की लिस्ट निकालता है वो अपने कलिक के साथ ये लिस्ट देखता है और उनके नाम से ही लॉजिक बनाने की कोशिश करता है एक के नाम में टाइगर होता है तो इस नहीं ये काम किया होगा इसलिए उसको ही वो सस्पेक्ट बना देते मास्टर को बहुत ही बुरा लग रहा होता है अपने फ्रेंड से कहता है कि अभी अभी तो मेरा बेटा पढ़कर आया था उसका कोन एनिमी हो सकता है दिन वो पूरे एमपायर को रूल कर सकता है यहाँ पर हम देखते हैं कि जाएंग मुझूद है साफसपय का काम वो यहाँ करता है और काम करते करते ही वो मास्टर के सन की फोटो देखता है इसे शौक लगता है और वो बहुत ही डर जाता है रात में सडक से जब यह जा रहा होता है तो लोग बात करे होते हैं कि मास्टर के सन को अगर कुछ हो गया तो यह बहुत ही बुरा होगा जिसने किया होगा उसे बहुत ही तटपाया जाएगा मास्टर ने उसके सन को ढूंड कर जो देगा इसके लिए बहुत सारा इनाम रखा हुआ होता है सुबह हम देखते हैं कि जैंग जिन हो के पास आता है उसे आकर कहता है कि मुझे एक आदमी को ढूड़ना है जब ये पैसे अगरा डिसकस कर लेते है तब जैंग उसे कहता है कि वो एक मर्डरर है मर्डरर का नाम सुन कर जिन हो पीछे हट जाता है वो पुलिस के कामा में ज़्यादा इंटरफेर ने करना जाता उसके लाइफ को भी खत्रा हो सकता है तो इसके लिए वो केस लेने वाला नहीं जैंग कहता है कि प्लीज एक बार मेरी बात तो सुन लो जैंग को उसने बाहर निकाल दिया होता है जैंग उसे पाच वोन देता है वो कहता है कि मेरी सिर्फ बात सुनने के लिए है जाएंग फिर जिनो को एक जगा पर लेकर आता है जाएंग उसे एक dead body दिखाता है यह master के बेटी ही dead body होती है जिनो जब यह देखता है तो डर जाता है वो कहता है कि अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा मैंने यह कभी देखा ही नहीं इसा आप मैं pretend करूँगा मुझे पता है कि मैं किसी को भी नहीं बताऊँगा पर यह case जिनो को नहीं लेना होता जाएंग जिनो को कहता है कि मुझे body मिली थी मैंने नहीं किया है और इस काम के लिए उसे 500 one देना चाता है जिनो को अमेरिका जाने के लिए जो ticket लगने वाला है इसकी price ही 500 one है 500 one सुनकर जिनो रूख जाता है जिनो कहता है कि तुमारे पास body है तुम जाकर डारेक्ली देख कर आ सकते हो जाएंग कहता है कि मैंने इसके liver वेगरा सब कुछ निकाल लिया है हमने देखा था कि डॉक्टर ने जाएंग को कहा था कि real humans पर इसे practice करने चाहिए तो यही जाएंग कर रहा था और इसी वज़े से उसने liver वेगरा सब कुछ body से निकाल लिया था हमने movie के फ़स में देखा है कि एक आत्मी जंगल से body लेकर जा रहा था यह जाएंग ही था गुमते फिर थे इसने एक body देखी और इस पर experiment करना चाहिए ऐसा उसे लगा इसलिए body यह घर पर लिकर आया अब जिन हो पैसो के लिए एक case लेने के लिए ready हो जाता है जाएंग फिर उसे जहाँ पर body मिली थी वहाँ लेकर आता है यह जगा forest में होती है और body वहाँ पड़ी हुई थी जिन हो आसपास देखता है तो card के निशान उसे दिखते है जिन हो को लगता है कि अगर इस card को उसने पहचान लिया तो killer के पास हो पहुच जाएगा पर जाएंग ने ही यह card लाया था यह जाएंग को फिर से मजाग करकर पोचता है क्या तुम शोर हो कि तुमने नहीं किया इसके बाद हम देखते हैं कि दुनों market में आ जाते हैं जाएंग जिन हो को कहता है क्या तुम्हें अजीब नहीं लगता कि forest के middle में जहाँ किसी को भी बोड़ी मिल जाए यहाँ बोड़ी रखी गई थी मर्डर ने कुछ भी effort नहीं लिये थे जिन हो कहता है कि इसके पीछे दो reason हो सकते है पहला यह बहुत idiot है और दूसरा कि वो च्छाता था कि यह बोड़ी किसी ना किसी को तुमिल जाए जिन हो जाएंग से कहता है कि मुझे लगता है कि मेरा पीछा कोई कर रहा है इस आदमी को spot करता है और इसके पीछे-पीछे भागने लग जाता है जिन हो एक जगा पर ठकरा जाता है और यह आदमी आगे चला जाता है जैंक को लगता है कि यही killer हो सकता है इसके बाद हम देते हैं कि जिन्हों एक लड़की के पास आता है इस लड़की का नाम होता है सुन यह हमारे और एक मेन कैरेक्टर है यह एक फैक्टरी जीसी जगा पर काम करती है पर वहाँ वो बहुत सारे एक्सपरिमेंट करती है एक्टरी में इसे सैंटिस बनना आता है इसलिए हमेशा वो एक्सपरिमेंट करती रहती है जिन्हों को उसने एक दुर्बीन दी थी पर अब वो तूट चुकी है इसलिए जिन्हों उसके पास आता है इसके बाद यह बात करते करते चलने लग जाते है जिन्हों कहता है मेरे पास एक बहुत अच्छी केस आई है अगर उसने स्वाल कर दी तो उसे अमेरिका जाने के लिए पैसे मिल जाएंगे सुन को भी ये सुनकर अच्छा लगता है कि तुम भे बहुत स्मार्ट हो अगर तुम भी अमेरिका गई तो वहाँ बहुत साही चीज़े तुम सीख सकती हो वो पूछती है क्या तुम मुझे पूछ रहे हो कि मैं तुम्हारे साथ हूँ जिन्हों केता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं बोल रहा सुन के दिये मैं सब एक्सप्रिमेंट्स वगिरा करती हूँ ये करकर मैं अल्रेडी बहुत सारी रिस्क ले रही हूँ सुन टेलिस्कोप और इस तरह की अलग अलग चीज़े बना दिये 1900 का जो वक्त था इतना प्रोग्रेसिव नहीं था औरते ये सब कर सके एक सिप्टे नहीं था इसलिए सुन के दिये कि मैं करकर और डिडी रिस्क ले रही हूँ इसके बाद हम देखते हैं कि जिन्हों मास्टर के घर में आ जाता है जहाँ पर मास्टर के सन को उठवाय गया था तो एज़ पुलिस ओफिसर वो ढोंग करकर वहाँ आ जाता है पर मर्डर सिन को देखता है यहाँ पर उसे ड्रग्स मिलते है यह सब चानबिन कह रहाता है तब एक पुलिस ओफिसर उसे ढोंड लेता है इसके बाद उसे यंग के पास लेकर जाय जाता है यंग उसे मारता है और कहता है कि अब यह केस खतम हो चुका है इसने जो रियल किलर है उसे पकड़ लिया है यंग ने किसी को भी उठा लिया है और उसे वो कनफेशन लेने के लिए जबर्दस्ति कर रहा है जिन्हो कहता है कि अगर यह किलर है तो उसने body कहा रखी है यंग ने सिर्फ suspect के नाम से उसे पकड़ लिया था ये logic जब जिन हो सुनता है तो इस पर वो हसने लग जाता है जिन हो को फिर छोड़ दिया जाता है वो directly जैंग के पास आता है जिन हो ने murder scene से जो drugs लाए थे वो जैंग को दे देता है क्योंकि उसे पता नहीं है कि ये drugs है जैंग अब इसका study करने लग जाता है और उसे पता चल जाता है ये drugs है जहाबर ये drugs sale किये जाते है वह फिर जिन हो और जैंग पहुच जाते है यहाँ अंदर सब नशेडी पड़े हुए होते है यही से ही master के sun ने drugs लियोंगे तो इसकी inquiry वो करने लग जाते है थोड़ी दिर में इस जगह का boss आ जाता है और वो जैंग को पहचान लेता है उसे पता है कि डॉक्टर के नीचे काम करता है और यह कफी भी drugs नहीं करता अब यह गुंडा सब आत्मे को लेकर उसे मारने लग जाता है जैंग और जिन हो भी रेजिस्ट करते है और बहुत सारे लोगों को मारते है बोस को पकड़ लेते है और उसे उल्ड़ा लटका देते है उसे पुछते है कि तुमने लास्ट पार कब मास्टर के सन को देखा था पहले भोल नहीं रहा था पर उसे बहुत डराते है तो बोलने लग जाता है यह कहता है कि लास्ट टाइम मैंने जब उसे देखा था कि वो ड्रक्स लेने के लिए आया था उस दिन उसके घर के डारेक्शन में वो नहीं गया डॉंगी निनम नाम की एक जगा थी यहाँ पर वो गया था जब जिन हो और जाएंग यहाँ पहुच जाते है तो उन्हें पदा चल जाता है कि यहाँ पर एक सरकस थी यह सरकस अब ज़रा आगे चली कही है निकसिन में हम देखते है कि रात में कमिशनर के घर पर एक आदमी आता है इस आदमी को कमिशनर जानते है तो अंदर आने देते है पर यह आदमी कमिशनर का खोन कर देता है फिर से जंगल में जहाँ जाएंग को मास्टर के सन की बॉड़ी मिली थी उसी जगा पर पुलिस को मिल जाती है अब कमिशनर की डेट बॉड मिल चुकी है तो मास्टर और भी चिट गए होते है मास्टर यंग को धमकी देते है कि अगर उसने उसके सन को नहीं जल्दी से डोन कर दिया तो उसे वो फायर कर देंगे के बाद हम देखते है कि यंग एक आदमी के पास आयो हुआ है इसका नाव होता है इकवांग यंग इकवांग से पुछता है कि मैंने तुमें ही इन दोनों को इंट्रोडूस कर रहा था यानि कि कमिशनर और मास्टर का बेटा और अब ये दोनों डेड है इकवांग पर ये शक ले रहा होता है इकवांग केता है कि यो दोनों बड़े आदमी थे इनके बहुत सारे एनिमीज हो सकते है हमने मुवी में देखा है जिसको कमिशनर ने मारा था ये ही इकवांग है अब पुलिस को कमिशनर की बाड़ी मिल चुकी है तो उसकी ओटपसी करने के रिए डॉक्टर को बुलवया जाता है पर डॉक्टर जैंग को ही लेकर आता है जब जैंगी ओटपसी कर रहा होता है तो कमिशनर के मुँ में एक कपड़ा होता है जिसको छुपा कर अपने बॉकिट में रख लेता है यहाँ इस ओटपसी में फिगर आउट करता है कि जिस नाइब में दोना तरफ से धार होती है इसे नाइब से मर्डर किया गया था यह रात में जाकर जिन्हों को यह सब बाते बता देता है जिन्हों भी इन्वेस्टिकेशन करी रहा था तो उसे नाइब के बारे में पता चल गया था कमिशनर के मुँ में जो कपड़ा था यह एक नया सुराब उन्हीं मिल चुका है तो इसके पीछे अब वो लग जाते है यह कपड़ा आया कहा से है यह पता नहीं कर पाते है सुन इंटेलिजन्ट है तो सुन के पास जिन हो यह कपड़ा लेकर आता है पर थोड़े एक्सप्रिमेंट करती है फिर उसे पता चलता है कि इस कपड़े पर फ्लावर बना हुआ था इसे फ्लावर के कपड़े सरकस में ही लोग पहनते है कमिशनर का बेटा मर्डर होने से पहले सरकस में ही गया था तो अब ये दो एविडनस इने मिल चुकी है तो सरकस में कुछ ना कुछ तो गरबढ़ है इसे पर्शू करने के लिए वो निकल जाते है जाक कर वो सरकस देखने लग जाते है तो वहाँ एक्वांग होता है इक्वांग डबल एज नाइफ से एक शो दिखाता है जिसमें एक आत्मे को बोर्ट से बानता है और उस पर ये चाकू चलाता है इक्वांग कहता है कि ओडियनस में से अगर कोई आ जाए तो सरकस में ये गेम खेलती होग डरेगा तो ये बहुत ही मज़ा आएगा जिन्हो जल्दी से उट जाता है और इसके लिए रेडी हो जाता है इक्वांग थोड़ी देर तक आखों में पट्टी बान लेता है उसके बाद चाकू चलाने लग जाता है ये देखकर जिन्हो बहुत ही डरा हुआ होता है पर सक्सेस्पुल ये गेम कम्प्रीट हो जाता है जब जिन्हो ने इस गेम के लिए वॉलेंडेर किया था तो उसी वक्त उसने नाइफ वहाँ से चुरा ली थी ये नाइफ वो चेक करते है और कंफर्म हो जाता है कि इसी नाइफ से मर्डर हुआ था जिन हो अवे भी कहे नहीं सकता कि इकवांग ने ये मर्डर किया है क्योंकि सरकस में इन नाइफ को कोई भी पा सकता है और किसी ने भी ये मर्डर किया हो सकता है इसके बाद हम सरकस देखते है इकवांग ने एक लटकियों को पकड़ कर लटका हुआ होता है यह लड़की यहां से भाग रही थी इसे वज़े से उसे कहता है कि मैंने तुम्हें बाइक किया है तुम्हारे साथ जो चाहे वो कर सकता हूँ इस लड़की की एक छोटी बेहन भी थी उसे पकड़ कर ले आये है इस छोटी लड़की की भी उसकी जराने वाला था पर बड़ी लड़की के थी है इसका पिरेट आया हुआ है यह सुनकर इसे खुशी होती है यह एस छोटी लड़की को छोड़ देता है इसके बाद हम देख करते हैं कि न्यूजपेपर वालों के यहां जिन्हों को पुलाया गया है सरकस में एक बड़ा इवेंट चल रहा है जहां गवर्नर पुलिस ओफिसर यह सब आने वाले हैं यहां किसी को भी अलाउड नहीं है तो जिन्हों को खेता है कि वहां जाकर चुपके से तुम कुछ इमेजज़ लेकर आऊं यहां क्या जलता है एक को भी पता नहीं है इन्हें हम कुछ एक्स्पोज कर सकते हैं यह निउस पेपर वाला कहता है कि यह काम डेंजरस हो सकता है जिन्हों प्रिटेंड करता है कि उसे भी यह डेंजरस लग रहा है बर एक्च़ुल में उसे भी जाना होता है क्योंकि अब वो केस की investigation करने के लिए सरकेस के बारे में और भी कुछ चानना चाता है सरकस के यहां जाकर सरकस वालों से खेते हैं कि तो वे free की publicity मिल जाएगी इसलिए वो सरकस वाले भी इने photo लेने के लिए help कर देते हैं जिन हो अलगा एक टेन में घुषता है और वहाँ नाइपस खोजने लग जाता है यहां उसे killer कोन है इसका कुछ न कुछ तो evidence मिल सकता है पर इसे एक आदमी ढून लेता है और बहार निकाल देता है यहां से जा रहाता है पर दोनों छोटे लड़किया इसे रोक लीती है गयती है कि प्लीज हमारा भी photo ले लो जिन हो पहले मना करता है पर यह बहुती sweetly उससे request करती है तो जिन हो भी मान जाता है जिन हो सुन को उसकी case के बारे में सब कुछ चिज़े बताता है तो सुन को सब कुछ मालूम है तो वो भी थोड़ी सी investigation करती है सुन पता करती है कि जो इकवां है यह अलग-अलग behave करता है एक बार वो कुछ करेगा तो दूसरे बार कुछ अलगी चीज़े करता है पुलिस पर याने की यंग पर अप्रेशर बढ़ने लग चुका है तो एक आदमी को जो बहुत ही गरीब होता है confession करने के लिए मना लेता है यह एक fake body भी रखवा आते है यह आदमी सिर्फ पैसो के लिए admit करता है कि उस नहीं master के son को मारा है जब इस murder को देखने के लिए जिन हो और जैंग जाते हैं तो जैंग कहता है कि मैं तो इसे पहचानता हूँ यह वही आदमी था जिस पर operation हुआ था यह बहुत गरीब है इसी वज़े से इसने confession किया होगा यह वो जिन हो को बताता है जिन हो अब यंग के पास जाता है उससे कहता है कि मुझे मालूम है कि यह real killer नहीं है मैं सब जाक कर यह master को बता सकता हूँ यंग कहता है कि प्लीज ऐसा मत करो यंग बोचता है कि तुम्हें क्या चाहिए जिन हो कहता है कि मुझे सिफ तीन दिन दो तीन दिन में सही murderer में ढून निकालोंगा तब तक इस आदमी को कुछ भी होना नहीं चाहिए अब रात में investigation करने के लिए जिन हो सरगस के आसपास घूम रहा होता है तब इकवांग उसे ढून लेता है इस पर वो चाको लगाता है कहता है कि तुम यहां कर क्या रहे थे यह जिन हो को धम की देता है कि अगर वो आसपास फिर से दिखा तो उसे मार डालेगा जिन हो कहता है कि मुझे मालूम है कि तुम ही murderer हो इकवांग यह सुन कर surprise हो जाता है जैसे उसने कुछ किया ही नहीं है जैसा हो pretend करता है अब इन दोन में fight हो जाती है पर इकवांग का twin brother वहा जाता है यह दोनों मिलकर जिन हो को बान देते है इसके बाद यह सरकस का show करते है इकवांग का जुड़वा ब्रदर अब जिन हो से मिलने के लिए आता है जिन हो केता है कि तुमने ही murder किये है यह जुड़वा ब्रदर केता है कि तुम पुलिस नहीं हो हम दोनों को अकेला छोड़ दो जिन हो अभी भी बंदा हुआ है और उसे वक्त सरकस का show चल रहाता है हमने जो दो लड़किया देखी थी वो सरकस में काम करती है और show करते वक्त उपर से हो चलांग लगा देती है यह बहुत ही इंजोड हो जाती है जैंग भी जिनों को ढूनते ढूनते यहां आही चुका होता है और जिनों को छुड़वा लेता है यह आसे जा रहे होते है पर लड़की इंजोर है तो जैंग इसे देखने लग जाता है इकवांग भी इस लड़की के पास आयो होता है उसे बहुत ही बुरा लगता है यह अपने ब्रदर पर घुसा हो जाता है उसे मारने लग जाता है उपने ब्रदर को कहता है कि तुम्हारी वज़े से ये सब हुआ है जिन्हों टेंड के अंदर होता है और ये दोनों ब्रदर बाहर जगड रहे होते है जिन्हों को आवाज आती है और वो बाहर आता है पर वहाँ उसे एक ब्रदर की डेड़ बॉड़ी मिलती है अब इड़ बॉड़ी किस ब्रदर की है ये किसी को भी पता नहीं है यहाँ पर पुलिस को बुलो आ जाता है यंग इकवांग का फ्रेंडी है तो यंग कहता है कि किसे ना किसे तरीके से मैं जल्दी से एक केस निप्टा लूँगा कोई भी वरी करने को तुम्हें जरूरत नहीं है जिन्हों के पास यंग आता है और कहता है कि क्या तुम्हें रियल किलर मिला है जिन्हों यंग को कुछ भी नहीं बताता जिन्हों को पता है कि जो ब्रदर जिन्दा है यही किलर है पर वो बताने नहीं वाला जो छोटी लड़की उपर से किरी थी इसको जाएंग हेल कर सकता है यह जल्दी से उसे होस्पिटर में लेकर आता है वो डॉक्टर को सरजरी करने के लिए बोलता है पर डॉक्टर मानने रहा होता है जाएंग डॉक्टर पर बहुत ही जिर जाता है वो कहता है कि क्या तुम सिर्फ पैसु के लिए नहीं कर रहे है डॉक्टर भी जेट जाते है और वहाँ से चले जाते है जाएंग अब खुद ही ऑपरेशन कर डालता है रात में जिन हो सुन से मिलने के लिए आता है जिन हो अब जरा परिशानी में है सुन यह पहचान जाती है सुनके दिये तुमें जो भी लगता है जो तुमें करना चाहिए यह तुम कर डालो वो कहती है कि जब तुम पुलिस में थे तुम जिस तरह से फियरलेस थे उसी तरीके से फिर से तुम यह काम करो यहां इनकी बातचीत से हमें पता चलता है कि एक दूसरे से पहले प्यार करते थे पर अब इनमें ब्रेक अप हो चुका है इसके बाद हम देखते है जिन हो यंग के पास जाता है और इसके साथ मिलकर एक प्लान बनाता है जिन हो फिर सरकस में पोचता है आसपास कही भी इकवांग नहीं होता पर उसका एक आदमी जो उसे बहुत मारता है और इकवांग का पता निकालता है नियूस पेवर वाले ने जिन हो को कहा था कि कमीशनर बहुत सारे बड़े बड़े लोग ये सब इकवांग के पास जाते हैं ये क्यों जाते है इसका रिजन अब उसे पता चल जाता है इन सब लोगों का कलब था जिसमें कमीशनर, गवर्नर, मास्टर का बेटा ये सब शामिल थे इकवांग इन सब लोगों को लड़किया सप्लाई करता था ये सब मिलकर इन लड़कियों का शोशन कर दे थे सरकस में काम करने वाली लड़किया हमने देखी है कि वो भागनी कोशिश कर रही थी यही रिजन था कि वो भागना चाहती थी इकवांग के आदमी से जिन हो पता निकाल लेता है इकवांग अब कहा होगा वो इस बार गवर्नर के पास आया हुआ है एकवांग और उसका जो ब्रदर है इनमें से एक लड़किया सप्लाई करता था दुसरे ब्रदर को जब पदा चल गया कि उसका ही ब्रदर लड़किया सप्लाई करता था तיה वो बहुत ही चिड़ गया गुसे में आका रिवेंज लेने के लिए सब को मारने लग गया जब एक दूसरे को इन्होंने कंफरंट किया तो एक ब्रदर मर गया जो मर गया वो लड़किया सबलाइक करने वाला था पर अभी भी जो माड़र कर रहा है वो जिंदा है इस बार वो गवर्नर को मारने के लिए गया है जिन्हों ये सब यंग को बदा देता है और यंग अब उस जगा पर पहुच जाता है कमिशनर को मारने से पहले ही इकवांग को रोक लेता है इकवांग को अरेस्ट करना चाता है पर इकवांग यंग को मार डालता है यहाँ पर गन लेकर जिन्हों भी पहुच जाता है इकवांग जल्दी से छुप जाता है और सब लाइट्स बन कर था लास में जिन गोली चलाकर इकवां को माहर डालता है केस अब सौल चुका है तो जिन हों को इस केस के लिए पैसे मिल जाते है वो अमेरिका जाना चाहता था पर सुन को अमेरिका भेज देता है सुन एक साइंटिस्ट है और वो अमेरिका जाकर अच्छा अविश्कार कोरिया में ला सकती है इसलिए वो वहाँ उसे बेज देता है सुन उसे कहे रहे हुती है कि वो भी उसके साथ चल सकता है पर जिन हो कहता है कि मैं अब उन दोनों लड़कियों का ख्याल रखने वाला हूँ मूवे के लास में हम देखते है जिन हो और जाएंग के पास कुछ आदमी आते है इन दोनों को एक बड़े से आदमी के पास वो लेकर आते है ये आदमी उनसे कहता है कि मेरा एक लेटर गुम हो गया है ये नेधर लैंड में है जिन हो और जाइंग एक अच्छी टीम बना थे तो इन दोनों को ये लेटर ढोडने का काम हो दे देता है जब ये आदमी चला जाता है तो जिन हो को पता लग जाता है कि ये आदमी और कोई नहीं था तो ये हमारे king ही थे जिन हो और जाएंग दोनों बहुत ही खोश हो जाते हैं क्योंकि इन्हें बहुत सारे बैसे भी मिलने वाले हैं अब ये दोनों as a team में case solve करने के लिए लग जाते हैं यही movie end हो जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आतर है तो तो प्लीज चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दबाना में मत भूलिये हम भी से मिलेंगे और एक नहीं movie के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये